ओम सिरी गनेश आइनमा दोस्तू एश्ट्रो समाधान यूट्योब चैनल में आपका हारदिक स्वागत है मेश राशी वालू अब भगवान शनीदेव ने उठा लिया है धनुष 15 अपरेल से 24 अपरेल यानि किन 10 दिनों में वो होगा जो आपने कभी सपने में भी नहीं सोचा होगा जिसे सुनकर आपके होस उड़ जाएंगे जा दोस्तों ऐसा इन 10 दिनों में क्या होगा जिसे सुनकर आपके होस बताने वाले हैं इसलिए आप लोग इस वीडियो को शुरू शरेकर अंत तक पूरा देखें बिल्कुल भी इस वीडियो को आप मिशना करें क्योंकि इस वीडियो में हम आपके 15 अपरेल से 24 अपरेल यानि किन 10 दिनों के शंपून और बिल्कुल 60 कराशी पल के बारे में ब रखवान शनीदेव का शिरवाद आपको शिरिप्राप्त है हो सके चले दोस्तों बात करते हैं कैसा रहेगा आपकी राशी वालों के लिए 15 अपरेल से 24 अपरेल यानि किन 10 दिनों का यह महत्पापोने समय दोस्तों यह समय किसी समारो या धर्मिक आयोजन में सामिल होने के लिए आमंतरण प्राप्त हो सकता है संतान संबंदी भी कोई समस्या हल करने में आप शक्षम रहेंगे इस्तितियां धन दायक चल रही हैं उनका सद्यूप्योग करना आपकी चमताओं पर निर्वर करता है कि आप उनका कैसे सद्यूप्योग करें दोस्तों यह समय आपका दिल की बजाए दिमाग से निर्णे लेना आपकी कई योजनाओं को कारे रूप में परिणित कर सकता है तमाम ववस्ता के बावजूद आप अपने और अपने परिवार के लिए समय निकाल लेंगे अपनी कारे चमता पर आप पूर्ण विश्वास रखें दोस्तों साथ साथ इस समय कुछ पुराने दोस्तों से मिलने से कुछ पुरानी यादे ताजा होंगी जिस से आपके मन को काफे खुसी मिलेगी अगर कोई कोर्ट केस चल रहा है तो फैसला अब आपके पक्स में होने वाला है इसलिए पहले से ही उस पर पूरा काम करकर रखें जिस काम को करने के लिए आप पिछले कुछ समय से काफी सोच विचार कर रहे थे तो अब उसके पूरा करने का समय आ गया है समझ बूज और विवेक से कार्रे करने से हर बाजी आपके अब पक्स पर रहेगी तता भारी संपरकों से भी आपको अब अधिक फाइदा मिलेगा दोस्तो इस समय अगर आप किसी महत्पपोंड कार्रे पर पैसा लगाने की सोच रहे हैं तो परिस्तितियां आपके अनुकूल हैं इस पर आप गंबीरता से काम लें दोस्तो यह समय आप धर और वेवसाय सम्मंदी सभी जिम्मेदारियों को बड़ी संजितगी और गंबीरता से निवाएंगे जिस से आपको काफी खुसी का अनुबब होगा दोस्तो साथी साथ यह समय दूसरों की बातों में आने की अपेक्षा अपने निर्णे को ही सर्वो परी रखें अन्यता किसी प्रकार का नुकसान भी हो सकता है किसी पडोसी के साथ छोटी सी बात को लेकर मामला थाने तक भी बन सकता है इसलिए अपने क्रोध पर आप नियंतर रखें जा दोस्तों बोलते समय सब्दों का उचित प्रियोग करें आपके नकारात्मक सब्द बच्चों में हीन भावना उत्पन कर सकते हैं इसका नकारात्मक प्रभाव उनकी पढ़ाई पर भी बढ़ सकता है साथ साथ यह समय बाहरी गतिविदियों तथा अंजान लोगों से दूरी बना कर रखें अधिकतर समय अपने घर पर ही आप व्यतित करें तो कि किसी प्रिकार का वाद विवाद होनी की भी आसन का लग रही है संतान से सम्मंदी कोई चिंता आपको रह सकती है दोस्तो साथ साथ यह समय कोई भी निलने इमोशनल होकर आप ना ले बच्चों के किसी कारे से आपको चिंता रह सकती है धन संबंदी भी नुकसान की भी संभव ना है अगर घर में सुधार संबंदी कोई योजना आप बना रहे हैं तो वास्तो के नियमों का पालन करना आपके लिए बहुती आवश्चक है किसी नजदी की रिष्टेदार की वज़े से घर में मन मुटाव होने की भी इस समय संभव ना है इसका असर घर परिवार पर भी पढ़ सकता है परन्तु घर के वरिष्ट वक्तियों की सला वे हस्त छेप से समस्याएं सुलज जाएंगी कटूवानी का आप प्रियोग भी करने से बचें जा दोस्तो यह समय अचानक से कोई नकारात्मक बात भी हो सकती है जिसकी वज़े से धन्हानी भी संभव है आर्थिक इस्तितियां ढगमागा सकती है अपने क्रोध वे उत्तेजना पर काबू बना कर रखें तता धहरें और सहियम से काम लें तो आपके लिए अच्छा रहेगा दोस्तो बात अगर आपके लव लाइफ के नजरिये से करें तो यह समय वेस्तता की वज़े से परिवार में आप समय नहीं दे पाएंगे परन्तु परिवार के लोग आपकी इस्तिती को समझेंगे और सहयोग भी करेंग गर के किसी मुद्दे को लेकर पती पतनी में कोई छोटी नोक जोक भी रह सकती है परन्तु इसका नकारात्मक अशर घर के वातावरान पर नहीं पड़ेगा वैस्तता के बावजूद कुछ समय घर परिवार के लिए भी आप अवश्य निकालें सब के साथ मनोरंजन संबंदी योजनाई भी बनाएं दोस्तो यह समय बड़े बुजरगों के प्रती सेवा भाव और देखवाल आपके परिवारिक जीवन में सोबह गेलाएगा प्रेम प्रसंगों में भी प्रगड़ता आएगी दोस्तो बात अगर आपके वैवसाइक केरियर की करें तो वैवसाइक छि प्राप्त होगा जिस सेन को काफी खुसी का अनुबब होगा दोस्तो साथि साथ यह समय शेयर तता सक्टा जैसे कारों से तालुक रखने वाले व्यक्ती और सावधानी से कारे करें इस समय रुपे पैसे के मामलों में किसी पर भी भरूसा या विश्वास करना ठीक नहीं है ध्यान रखें कोई व्यवसाइक सूचना इस समय लीक हो सकती है सावधान रहें दोस्तो साथि साथ वर्तमान समय में चल रहें व्यवसाइक कारों के साथ साथ कुछ नए काम पर भी अपना ध्यान केंदरित रखें तो कि इस समय परस्तितियां आपके पक्ष में हैं इसका आ आप अवश्य ही लाब उठाएं दोस्तों वेवसाइक कारे चमता में बड़ोत्री होगी उस्तेनी वेवसाइ में अधिक लाबदाएक परिस्तितियां बन रही हैं समय का आप भरपूर फायदा उठाएं अचानक से ही कोई बड़ा काम बन सकता है जिससे आपको काफी खुसी ह होगी दोस्तों साथी साथ आपको पहले भी आगाह किया गया है कि वेवसाइक गति विदियो में वर्तमान इस्तिति पर अपना ध्यान केंद्रित रखें जल्द ही लाब के मार्ग प्रस्तित होंगे अचानक ही कोई बड़ा कारने बनने से मन को काफी प्रसनता रहेगी दोस दोस्तों नोकरी से संबंदित कोई अच्छी बड़ी खुसकबरी इनको इस समय अवस्ते ही प्राप्थ होगी जिस सेन का मन बहुती प्रसन रहेगा दोस्तों बात अगर आपके स्वास्तिकी करें तो यह समय किसी पुरानी बीमारी से संबंदित रिपोर्ट ठीक आएगी स् प्रकार की चिंता आप ना करें प्रंतु वर्तमान नकार अत्मक वातावरन से अपना बचाव करना आपके लिए अतियावशक है तो उस्तों साथी साथ किसी प्रकार की चोट आदी लगनी की भी संभावना है वहन आप बहुती सावधानी पूर्वक चलाएं तथा नसे पूली चीजों का सेवन आप ना करें तो आपके लिए अच्छा रहेगा